Hello students, welcome back to my channel. आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं principle of formulation and building blocks of skin care products, cleanser and face wash के बारे में।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Principle of formulation and building blocks of skin care products. इसमें फर्स्ट आता है हमारा cleanser and face wash. Normal cleanser and face wash का जो हमारा यूज है वो हमारे बॉडी से डर्ट को निकालना रहता है, है ना, ऑयली स्किन हो गया है ना, तो उन सब चीज़ों को बाहर करने के लिए क्या किया जाता है, cleanser या फिर face wash का यूज किया जाता है। अब Introduction के बारे में जैसे देखें तो फिर बोला जा रहा है oily skin almost need to care skin problems like acne, pimples, black head and white heads. अब इसमें बोला जा रहा है कि जो हमारा ऑयली स्किन जो रहता है ऑलमोस्ट जो है, जो हमारे फेस में जैसे देखें तो फिर हमारा जो फेस है जो है ज़्यादातर ऑयली स्किन देखा जाता है, तो उसमें ज़्यादातर प्रॉब्लम देखते हैं ना कि जैसे ऑयली स्किन हो गया तो उसमें कई सारे प्रॉब्लम देखने को मिलता है, जैसे कि एक्ने हो गया, पिंपल्स हो गया, ब्लैक हेड्स हो गया, व्हाइट हेड्स हो गया, तो ये सब जो है प्रॉब्लम्स हम लोग को फेस करने पड़ते हैं। एंड सेकेंड जैसे बोला जा रहा है the first step to skin care routine for oily acne prone skin is cleansing. अब इसके लिए हमको फर्स्ट स्टेप जो रहता है हमारा कि हम अगर हमारी स्किन ऑयली स्किन है तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, उसको क्लीन करने का काम करते हैं ना, उसको क्लींजिंग यूज करते हैं तो वो हमारे फेस से बाहर चला जाता है। हमारा जो स्किन में जो हमारे स्किन में जो डर्ट रहते हैं वो सब चीज़ क्या हो जाते हैं, बाहर चले जाते हैं। And the correct facial cleanser for oily skin is important. अब अब इसमें ये बोला जा रहा है कि जो हम यूज करते हैं फेशियल face wash यूज करते हैं, क्लींजर्स यूज करते हैं, उसको हम लोग को करेक्ट चूज करके लेना चाहिए, है ना। ये जरूरी रहता है कि हमारे स्किन में कौन सा अच्छे से इफेक्ट करेगा, ये भी जरूरी रहता है, ठीक है। अब आगे जैसे देखें, These are so many face washes in India and have antibacterial ingredients like tea tree, neem, tulsi, salicylic acid etc. अब इसमें ये भी बोला जा रहा है कि हम लोग जो face wash यूज करते हैं इंडिया में कई सारे ऐसे face wash आते हैं जिसमें एंटीबैक्टीरियल इंग्रेडिएंट भी उसमें मिले रहते हैं, जैसे कि टी ट्री हो गया, नीम हो गया, तुलसी हो गया, सैलिसिलिक एसिड हो गया, ये सब जो है हमारे स्किन को प्रोटेक्ट करने का काम करता है। और आगे जैसे देखें, oily skin face wash can be foaming in nature which take off all the trace of all sweat and dirt of the skin. अब इसमें जैसे बोला जा रहा है कि जो हमारे स्किन face wash जो रहते हैं, हमारी इस ऑयली स्किन के लिए जो हम लोग face wash जो यूज करते हैं तो उसमें फोमिंग प्रॉपर्टी पाई जाती है। जो फोमिंग प्रॉपर्टी का काम रहता है वो क्या करता है कि हमारे स्किन से जो स्वेट हो गए हैं ना और जो डर्ट हो गया उन सब चीजों को बाहर करने का काम करता है, टेक ऑफ करने का काम करता है, ठीक है। आगे जैसे देखें, both cleanser and face washes do do the basic common jobs of cleansing our face. अब इसका जैसे देखें, cleanser जो हो गया, face wash जो हो गया, दोनों का एक ही काम रहता है हमारे फेस को क्लीन करने का। अब जैसे देखें आगे कि face wash is a foaming cleanser. Face wash जो रहता है उसमें फोमिंग cleanser यानी कि फोमिंग प्रॉपर्टी रहती है, but cleansers like cleansing lotion हो गया, क्लींजिंग मिल्क हो गया, is non foaming in nature. जो हमारे क्लींजिंग लोशन रहता है, क्लींजिंग मिल्क जो रहता है वो उसमें फोमिंग नेचर प्रेजेंस नहीं होते हैं, उसको हम लोग क्या कर सकते हैं, नॉर्मली अप्लाई करके उसको हम लोग वार्म कर सकते हैं, मतलब कि अपने कपड़े से सुखा सकते हैं चेहरे को, तो ये बोला जा रहा है, ठीक है। अब जैसे आगे देखते हैं, अब जैसे आगे देखें कि इसके formulation के लिए हम लोग को क्या क्या composition लगेंगे उस सब चीज़ों के बारे में, तो फिर this is, this are many ingredients that constitute a face wash on cleansers, यानी कि कुछ यानी कि इंग्रेडिएंट्स जो है इसमें यूज किया जाता है, जो हमारे face wash हो गया, cleanser हो गया, उन सब में। तो उसमें जैसे फर्स्ट है हमारा एलेंटोइन। एलेंटोइन के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं कि इसका का, क्या काम रहता है। That is use to cosmetic and skin care products, है ना, इसका हम लोग कॉस्मेटिक हो गया, स्किन केयर प्रोडक्ट्स में यूज करते हैं। It is use to according to F D A, एक फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन के अकॉर्डिंग हम लोग जैसे देखें तो 0.5 टू 0.2% कंसंट्रेशन इन ओटीसी प्रोटेक्टिंग प्रोडक्ट्स। अब इसका जैसे देखें तो हम लोग इसका यूज जो है 0.5 टू 0.2% ही हम लोग क्या करते हैं, यूज करते हैं हमारे स्किन केयर प्रोडक्ट और कॉस्मेटिक्स में, है ना। एंड आगे जैसे देखें it is use to skin protectant like skin irritation. इसका यूज हम लोग स्किन प्रोटेक्टेंट के रूप में भी यूज करते हैं, जैसे कि स्किन इरिटेशन के रूप में, है ना, इसको प्रोटेक्ट करने के लिए जैसे बोल सकते हैं। एंड सेकंड जैसे देखें स्किन कंडीशनर्स, स्किन कंडीशनर्स के रूप में भी हम लोग इस चीज का यूज करते हैं। ये क्या करता है, reduce the dryness and flaking of the skin. ये क्या करता है, हमारी स्किन को ड्राई होने से रोकता है, है ना, बहुत ज्यादा रूखा रूखा लगता है, उस सब चीजों से हम हमारी स्किन को क्या करते हैं, प्रोटेक्ट करता है। अब आगे जैसे देखिए सोडियम लाउरेथ सल्फेट के बारे में, ये भी एक इंग्रेडिएंट्स है जो हमारे कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स में यूज करते हैं, है ना, जिसमें फर्स्ट है हमारा, जैसे देखें सेकंड आगे जैसे देखें sodium lauryl sulphate commonly as a cleanser. Sodium lauryl sulphate जो है कॉमन इंग्रेडिएंट रहता है जो हम, जिसको हम लोग क्या करते हैं, cleanser में यूज करते हैं। आगे जैसे देखिए यहाँ पे it is a anionic surfactant, they help to produce foam and make skin softer. अब ये क्या रहता है, एनआयनिक सर्फेक्टेंट रहता है जो क्या करता है, फोम प्रोड्यूस करता है एंड हमारी स्किन को सॉफ्टर एंड क्लीन करने का काम करता है। आगे जैसे देखें sodium lauryl sulphate is main product ingredient in personal care products. अब इसमें जैसे देखें तो फिर जो हमारा एस एल एस जो रहता है एक मेन इंग्रेडिएंट रहता है हमारे स्किन केयर प्रोडक्ट्स के रूप में, है ना, उसमें जो हमारे स्किन केयर प्रोडक्ट्स रहते हैं उसमें ये मेन रोल कर निभाता है, जैसे बोल सकते हैं। आगे जैसे देखें हमारा थर्ड है हमारा प्रोपाइलिन ग्लाइकॉल। प्रोपाइलिन ग्लाइकॉल के बारे में जैसे देखें तो it is widely use use जो cosmetic and personal care additives and it is organic alcohol. ये जैसे देखिए तो हमारे हाँ, प्रोडक्ट में एडिटिव्स का काम करता है, है ना, कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स में एडिटिव्स का काम करता है। एंड ये क्या रहता है हमारा एक तरीके से ऑर्गेनिक अल्कोहल्स रहता है। एंड सेकेंड बोला जा रहा है according to cosmetic ingredient review C I R as safe up to 50% concentration. हम जो कॉस्मेटिक प्रिपेयर करते हैं इसमें अगर इसका 50% यूज कर रहे हैं तो फिर इसमें कोई साइड इफेक्ट ये कॉज नहीं कराएगा। कॉस्मेटिक इंग्रेडिएंट रिव्यू के बेस पे हम लोग क्या कर सकते हैं, ये सेफ रहता है 50% अगर कंसंट्रेशन उसके अंदर अगर यूज करें तो, ठीक है। अब, अब आगे जैसे देखें, it is help to reduce flaking of the skin and the restore moisture. अब ये क्या करता है, हमारे स्किन में जो मॉइस्चर रहता है उसको रीस्टोर करने का काम करता है ना, जो ड्राई हो जा रहता है हमारी स्किन उसमें मॉइस्चर को लाने का काम करता है। तो ये हमारे जो एडिटिव्स है प्रोपाइलिन ग्लाइकॉल, इसका काम रहता है। तो चलिए आगे देखते हैं। अब नेक्स्ट है हमारा फोर्थ ट्राई इथेनोलामाइन। अब इसके बारे में जैसे देखते हैं, according to C I R S safe and is used in skin care products as the pH control and emulsifier. ये जो रहता है ट्राई इथेनोलामाइन, इसका जैसे देखें तो ये हम लोग इसके यूज जो है स्किन केयर प्रोडक्ट्स में यूज करते हैं। एंड ये क्या करता है, हमारे स्किन के पीएच को कंट्रोल करने का काम करता है। और ये क्या रहता है, इमल्सीफायर रहता है बोला जा रहा है। It is considered safe up to 5% concentration. ये कंसिडर किया गया है कि हम इसका क्या कर सकते हैं, 5% ही यूज कर सकते हैं, ठीक है। एंड आगे जैसे देखें, as an emulsifier it make water soluble and oil soluble additives to bind together by reducing surface tension. अब ये क्या है, जो हमारा ट्राई इथेनोलामाइन जो रहता है वो इमल्सीफायर रहता है। तो इमल्सीफायर का काम ये रहता है कि वो दो ऑयल जैसे हो गया, ऑयल बेस हो गया, वाटर बेस हो गया, दोनों के इंटरफेशियल टेंशन को क्या करता है, डिक्रीज करता है। तो ये बोला जा रहा है कि हम लोग जैसे cleanser face wash prepare करते हैं तो फिर जो हमारा वाटर सॉल्युबल हो गया है ना, ऑयल सॉल्युबल एडिटिव जो है उनके साथ जैसे मिक्स करते हैं तो वो क्या करते हैं, उसके जो सरफेस टेंशन को डिक्रीज करने का काम करता है। तो ये हो गया ट्राई इथेनोलामाइन का। अब आगे जैसे देखें ग्लिसरीन, ग्लिसरीन के बारे में जैसे देखें तो फिर glycerin can be both natural and synthetic products. ये जो है दोनों प्रोडक्ट्स में यूज किया जा सकता है, नेचुरल हो गया, सिंथेटिक, दोनों में हमको मिलता है। एंड आगे जैसे देखें, it is use in many formulas as a skin conditioners and skin protectants and humectants. अब जैसे देखें तो फिर ग्लिसरीन का जो यूज है हम लोग स्किन केयर प्रोडक्ट्स में जैसे कंडीशनर्स हो गया है ना, स्किन प्रोटेक्टेंट्स हो गया एंड हेमेक्टेंट्स हो गया, इन सब चीजों के रूप में भी हम लोग इस चीज का यूज करते हैं। अब जैसे देखिए हेमेक्टेंट्स, हेमेक्टेंट्स का मतलब ये रहता है जो हमने पिछले क्लास में पढ़ा था कि ये क्या करते हैं, हमारी स्किन से वाटर को हमारे स्किन सरफेस पे लाने का काम करता है, मतलब कि डीपर लेयर से अपर लेयर पे ये लाने का काम करता है, एब्जॉर्ब करने का काम करता है। तो इस तरीके से ग्लिसरीन का ये यूज रहता है, ये वर्क रहता है। अब आगे जैसे देखिए common ingredients in acne face wash, जो हमारे एक्ने face wash जो आते हैं है ना, रिमूव करने के लिए, उनके लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट लगते हैं। तो उसमें फर्स्ट है हमारा सैलिसिलिक एसिड। सैलिसिलिक एसिड के बारे में जैसे देखिए तो फिर ये बोला जा रहा है it is beta hydroxy acid useful for acne prone skin. ये क्या रहता है, बीटा हाइड्रोक्सी एसिड रहता है, ये यूजफुल रहता है एक्ने प्रोन स्किन के लिए। जो हमारे फेस में जो दाग धब्बे लगे रहते हैं उन सब चीज को रिमूव करने के लिए इस सैलिसिलिक एसिड का यूज किया जाता है। Two percent concentration are use, जो सैलिसिलिक एसिड के जो है दो परसेंट ही यूज किया जाता है। एंड आगे जैसे देखें that is dissolve sebum buildup and dirt to fight black heads and white heads. अब ये क्या करता है, हमारे सीबम जो रहता है, ऑयल रहता है, उसके साथ डिसॉल्व हो जाता है एंड उसके उसको रिमूव करता है। हमारे डर्ट हो गए, हमारी स्किन में जो डर्ट रहता है उसको रिमूव करता है, उसके साथ फाइट करता है। जो ब्लैक हेड्स हो गए, व्हाइट हेड्स हो गए, इन सब चीजों के साथ वो क्या करता है, फाइट करता है, उसको रिमूव करने काम करता है। नेक्स्ट जो है हमारा ग्लाइकोलिक एसिड। ग्लाइकोलिक एसिड के बारे में जैसे देखें तो फिर it is a alpha hydroxy acid. ये क्या रहता है, हमारा अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड रहता है। ये इसका ड्राइव्ड फॉर्म ऑफ फ्रूट से फ्रूट से ऑब्टेन करते हैं जैसे बोले। अब आगे जैसे देखें, glycolic acid stimulates collagen and elastin production which is helpful as an anti ageing treatment. अब जो ग्लाइकोलिक एसिड रहता है ये क्या करता है, कोलेजन एंड इलास्टिन फाइबर को स्टिमुलेट करता है हमारे स्किन पे, और ये क्या करता है, हमारे एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज को डिक्रीज करता है। जैसे जो एजिंग प्रॉपर्टी रहता है उसको डिक्रीज करने का काम करता है, एंटी एजिंग का काम करता है ना। हमारी जो स्किन पे जो एज के साथ जो रूखापन दिखता है, ढलने टाइप का दिखता है ना, बुढ़ापा जो दिखता है, उसको ठीक करने का काम जो है ये ग्लाइकोलिक एसिड करता है। अब आगे जैसे देखें, अब आगे जैसे देखें example of few commercial face wash. अब जो कुछ कॉमन जो face wash जो है वो यूज किए जाते हैं उसके बारे में जैसे देखें तो फर्स्ट है हमारा PCA skin PHS first facial wash. अब इसके बारे में देखें तो बोला जा रहा है कि a refreshing skin friendly gentle gel cleanser and remove makeup and environmental impurities. ये जो face wash जो रहता है इसका काम ये रहता है कि ये हमारे स्किन फ्रेंडली रहता है ना, स्किन फ्रेंडली रहता है, हमारे स्किन से सारे इन्वायरमेंट हो गया, इन्वायरमेंटल जो इम्प्योरिटीज रहता है, है ना, हम हम लोग जो मेकअप लगाए रहते हैं उन सब चीजों को रिमूव करने का काम करता है। ये क्या करता है, balance the pH of skin, skin के पीएच को बैलेंस रखने का काम भी करता है। सेकंड जैसे देखें excellent choice for normal skin, ये जो face wash जो रहता है नॉर्मल स्किन वालों के लिए बहुत अच्छा रहता है। आगे जैसे देखें बैली एंटी ब्लीचिंग फेशियल फेशियल वॉश। अब इसमें जो बोला जा रहा है they help skin clear and refined without over drying. ये क्या करता है, हमारी स्किन को क्लियर करता है और फ्रेश रखता है बिना किसी ड्राइनेस के, यानी कि हमारी स्किन को बहुत ज्यादा ड्राई नहीं करता है, लेकिन वो हमारी स्किन को क्या करता है, क्लियर करने का काम करता है। Lactic acid to cleanser and exfoliate acne prone skin. ये लैक्टिक एसिड जो रहता है, इसके अंदर जो प्रेजेंस रहता है लैक्टिक एसिड, वो क्या करता है, हमारे स्किन को क्लियर करने का काम करता है एंड एक्सफोलिएट करने का काम करता है हमारे जो स्किन प्रोन स्किन रहता है, यानी कि एक्ने प्रोन स्किन जो रहता है उससे, जैसे बोल सकते हैं हमारे जो दाग धब्बे काले धब्बे रहते हैं उन सब चीजों को हटाने के लिए, यानी जो डेड सेल्स रहते हैं उसको हटाने का काम भी ये करता है। आगे जैसे देखें थर्ड है हमारा Bliss Fabulous foaming face wash. अब इसके बारे में जैसे देखें तो फिर ये बोला जा रहा है it is a two in one oil free face wash. ये क्या रहता है, two in one oil free face wash रहता है। It is cleansing all type of skin, यानी कि ये सारे टाइप के स्किन वालों के लिए भी क्या, क्या कर सकते हैं हम इस चीज का, इस face wash का यूज कर सकते हैं। अब आगे जैसे देखें तो फिर क्लींजर्स के बारे में, कुछ क्लींजर्स के बारे में बताया गया। जैसे फर्स्ट है हमारा फोमिंग Cleanser, जो फोम प्रोड्यूस करते हैं उसे बोला जा रहा है foaming cleanser, non foaming cleanser, cleansing balms है ना, micellar cleansers, oil cleansers, medicated cleansers, soap free cleansers. तो ये कुछ क्लींजर्स के एग्जाम्पल है, कुछ क्लींजर्स के टाइप है, है ना। सो आई होप आप लोग को आज का क्लास अच्छे से समझ आ गया होगा कि क्या होता है Cleanser एंड face wash, उसमें क्या क्या Composition हम लोग यूज करते हैं इसके बारे में। अगर आज का वीडियो आप लोग के लिए थोड़ा भी हेल्पफुल रहा तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने फ्रेंड्स को शेयर करें and thanks for watching this video.